आगामी चुनाव आने से पहले सभी पार्टियां अपने अपने हिसाब से वोटरों को साधने में लगी हैं। बीजेपी ने भी इसी के तहत रविवार को दिल्ली के रामलीला मैदान में समरसता खिचड़ी का आयोजन किया, जिसके लिए बीजेपी ने नागपुर से मशहूर शेफ विष्णु मनोहर को दिल्ली बुलाया था। बीजेपी ने दिल्ली में समरसता खिचड़ी में पाँच हज़ार किलो खिचड़ी बनाकर रिकॉर्ड तो बना दिया, पर देखना होगा दो हज़ार उन्नीस में बीजेपी को इसका प्रसाद मिलता है या नहीं।
रविवार को दिल्ली के प्रदेश भाजपा अनुसूचित जाति मोर्चा की ओर से रामलीला मैदान में समरसता खिचड़ी का आयोजन किया, जिसके लिए बीजेपी ने तीन लाख अनुसूचित जाति परिवार से एक मुट्ठी चावल व आधी मुट्ठी दाल इकट्ठा की। आपको बता दें, इस आयोजन में पाँच हज़ार किलो खिचड़ी को पकाकर लोगों को खिलाया गया। इससे पहले तीन हज़ार किलो खिचड़ी बनाने का रिकॉर्ड बना चुके विष्णु के सामने पाँच हज़ार किलो खिचड़ी बनाने की चुनौती थी। इसके लिए उन्हें काफी मेहनत करनी पड़ी। शुक्रवार से रामलीला मैदान में कढ़ाई को सही तरीके से लगाने का काम शुरू हुआ था। विष्णु ने बताया, पूरी इक्यावन सौ किलो खिचड़ी बनाने में उन्हें पांच घंटे लग गए। आयोजन में भाजपा नेताओं ने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी व आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल पर जमकर निशाना साधा। दिल्ली प्रदेश भाजपा अध्यक्ष मनोज तिवारी ने कहा कि समाज को बांटने वालों की बुद्धि ठीक करने व सकारात्मक ऊर्जा का संचार करने के लिए यह कार्यक्रम आयोजित किया गया है, लेकिन केजरीवाल व राहुल इसकी भाप से बेहोश हो रहे हैं। हमने सबको बुलाया था, यदि आते तो उनमें भी सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता। वहीं विपक्ष ने पूरे आयोजन को लेकर बीजेपी पर निशाना साधा। विपक्ष का कहना है कि बीजेपी केवल वोट बैंक की राजनीति कर रही है, उसका दलितों से कोई लेना देना नहीं है। Bureau report, prime T V.